SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। हमने सूचना संचार की अलग अलग पद्धति देखी, मौखिक, लिखित, दृश्य श्राव्य, दृश्य श्राव्य, मौन। छह पद्धति में से अपने कोर्स में दो पद्धति के लाभ और हानि पढ़ाई में है, तो छह पद्धति मैंने आपको बता दी है। आज हम उसकी मौखिक पद, मौखिक पद्धति पूरी विस्तृत में पढ़ेंगे। मौखिक पद्धति का मतलब हमने देखा था कि जो व्यक्ति अपनी बोलकर अपनी सूचना का आदान प्रदान करता है, बोल बोल कर अपनी सूचना का आदान प्रदान कर, करता है, उस ऐसी सूचना को मौखिक सूचना संचार कहा जाता है। तो <clears throat> उस पद्धति में हम आगे बढ़ते हैं। सूचना संचार हेतु सबसे उपयोगी ऐसा साधन अर्थात भाषा। भाषा बहुत महत्वपूर्ण रहती है। अब भाषा बोलकर हो, लिख कर हो या इशारों में हो, बराबर। ज़रूरी नहीं कि लिख कर ही हो, इशारों में भी भाषा होती है ना। आंखें दिखाते हैं, मुंह बिगाड़ते हैं, रोना हंसना, ये भी एक प्रकार की भाषा है, पर ये मौन भाषा है। उसमें समझने, उपयोग में लेने या उसमें प्रवीण होने हेतु चार प्रकार के कौशल बहुत ज़रूरी है। बोलना, सुनना, पढ़ना और लिखना। ये चार कौशल होना चाहिए। सुन सकते हो, बोलना, पढ़ना और लिखना, ये चार कौशल खास यहाँ पर टिक लगा दो। कौन से चार कौशल भाषा को समझने के लिए ज़रूरी है। अब मौखिक सूचना संचार में वक्ता भाषा, शब्द एवं वाक्य रचना का उपयोग करके आवश्यकता के अनुसार हाव भाव, हलन चलन का उपयोग करके जोर से बोलकर सूचना के लेन देन का प्रयत्न करता है। तो यहाँ पर कहा गया है कि मौखिक सूचना संचार में क्या होता है, भाषा या शब्दों की वाक्य रचनाओं को ध्यान में रखकर, वाक्य रचना ध्यान में रखकर मतलब कहीं पर फुल स्टॉप है, कहीं पर उद्गार चिन्ह है, कहीं पर हाव भाव बदलना रहता है, तो उसके आवश्यकता के अनुसार हाव भाव, देखो मैं भी मेरा बोलने का तरीका भी कई बार आप देखते हो, कुछ ऐसी चीज़ें आती है तो टीचर ज़ोर से बोलते हैं, कुछ चीज़ों में धीरे से बोलते हैं, कई बार अपसेट होके कोई सूचना बताते हैं पढ़ते पढ़ते, तो ये सब हाव भाव हलन चलन का प्रयोग करके ज़ोर से बोलना, बोलकर सुनने, सूचना के लेन देन का प्रयत्न करते हैं, जिसमें श्रोता समझ जाता है। इस पद्धति द्वारा व्यक्ति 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 के बीच मौखिक सूचना होती है, व्यक्ति के व्यक्ति और स के व्यक्ति के द्वारा समूह, समूह के द्वारा समूह के बीच सूचना संचार संभव बनता है। बातचीत, वार्तालाप, संवाद, गोष्ठी, भाषण, चर्चा जैसी विविध स्वरूप मौखिक के अंदर आता है। बातचीत, आपस में बातचीत करना, वार्तालाप करना, संवाद, गोष्ठी मैंने आपको बताया था ग्रुप में पाँच पाँच दस दस व्यक्तियों का अलग अलग ग्रुप बनाना और फिर आपस में ग्रुप में चर्चा करके फिर अपने मुद्दे प्रस्तुत करना, भाषण और समूह, ये सब आपको मालूम है, समूह चर्चा, समूह चर्चा। अब मौखिक पद्धति के लाभ, लाभ क्या है? सूचना संचार की यह पद्धति सबसे सरल, त्वरित, अत्यधिक उपयोगी में आने वाली पद्धति। क्यों?
<clears throat> सबसे ज़्यादा हमारे देश में ये पद्धति का उपयोग होता है, खास करके टीचर लाइन में। पढ़ाई में आप देखो तो सूचना संचार की कौन सी पद्धति? मौखिक। तो मौखिक सूचना संचार की यह पद्धति सबसे सरल है, जल्दी है और इसमें खर्च भी बहुत कम है। व्यक्ति बोलकर अपनी सूचना बता देता है तो खर्च भी ज़्यादा होता नहीं है। मोबाइल के द्वारा भी बोलकर सूचना संचार होता है। अभी कोरोना जैसी महामारी में लोग एक दूसरे के घर नहीं जा सकते तो फ़ोन पर ही बोल पूछ कर हा, हाल पूछ लेते हैं। तो ये भी मौखिक सूचना संचार हुई। तो मौखिक सूचना संचार बहुत ही अच्छा साधन है। देखो आज के ज़माने में तो हमने देखा कि बहुत अच्छा साधन है। एक सबसे बड़ा उपयोग देखा कि जब व्यक्तियों को छूने से रोग फैलता है, बाहर जाने से रोग फैलता है, व्यक्ति फ़ोन पर ही मौखिक सूचना के द्वारा ही सूचना संचार कर ले। कागज़ कलम की कोई आवश्यकता रहती नहीं है। सामान्य रूप से प्रत्यक्ष स्वरूप में होने वाले इस पद्धति में वक्ता को श्रोता का प्रतिभाव तुरंत मिलता है, जिसमें असमंजस की स्थिति खड़ी होने का उसका तुरंत निराकरण किया जा सकता है। यहाँ पर क्या होता है, व्यक्ति बोलकर सूचना समझा रहा है तो सामने वो सुनने वाला तो होता ही है, तो सुनने वाला होगा तो तुरंत वो पूछ लेगा कि भाई तूने क्या बोला, मुझे समझ में नहीं आया, तो तुरंत उसका निराकरण हो जाता है। लेकिन किताब आप पढ़ रहे हो, आपको समझ में नहीं आया इसमें से कोई मुद्दा, तो आप किताब लिखने वाले व्यक्ति को थोड़ी पूछोगे कि तूने ये क्या लिखा हुआ है। किताब लिखने वाला व्यक्ति तो जीवित है या नहीं क्या पता, लेकिन जब बोलने वाला व्यक्ति आपके सामने, टीचर आपके सामने, तो आप पूछ लोगे कि टीचर इसका क्या मतलब हुआ, तो तुरंत उसका निराकरण भी हो जाता है। श्रोता की ओर से मिलने वाले त्वरित प्रतिभाव में वक्ता उत्साह, प्रेरक और प्रेरणाएँ दे। अब सामने से श्रोता ने आपको सवाल पूछा, ये इसका क्या मतलब हुआ, मतलब तुरंत सूचना देने वाला जो बोलने वाला व्यक्ति है उसको अच्छा लगता है कि चलो मेरी सूचना ये सुन रहे हैं और इनको समझ में भी आ रहा है और ये समझ में नहीं आया तो मैं उसको सुधारूं और इसको समझाऊं और ये मेरी सूचना समझने में दिलचस्पी ले रहे और मैं इसको समझा भी सकता हूँ। तो और सामने से हाँ ऐसा प्रतिभाव मिले तो ठीक है, इनको समझ में आया, तो प्रेरणा भी बढ़ती है, उत्साह भी बढ़ता है श्रोता श्रोता मतलब बोलने वाले व्यक्ति को। सूचना के आदान प्रदान की इस पद्धति में वक्ता को श्रोता की ओर से त्वरित प्रतिभाव मिलने से वो उन उनके अनुसार साधन माध्यम में परिवर्तन लाकर उसमें सुधार किया जा सकता है, जिससे सूचना संचार की असफलता की परिस्थिति नहीं हो जाती। अब देखो, बोलने वाला व्यक्ति है, सामने से सुनने वाला व्यक्ति उसको प्रतिभाव देता है और कोई भी सवाल पूछता है तो तुरंत ही बोलने वाले व्यक्ति को पता चल जाता है कि मुझे यहाँ पर थोड़ा चेंज करना है, मैं ये माध्यम का जो उपयोग कर रहा हूँ वो गलत है, तो मुझे दूसरे माध्यम का उपयोग करना है। कई बार हम देखो फ़ोन से फ़ोन कर रहे हैं किसी को, सामने वाले को आवाज़ नहीं आ रही, तो हमें क्या पता चला नेट नहीं हो, तो हमें दूसरे नेट का उपयोग या दूसरे फ़ोन या जगह चेंज कर ले, तो हम अपने माध्यम को बदल देते हैं, बराबर। उसी तरह तो सूचना के माध्यम को सूचना देने का जो माध्यम है, माइक, हम बोल रहे हैं सुनाई नहीं दे रहा तो हम माइक का उपयोग करेंगे। अब माइक से भी सुनाई नहीं दे रहा है तो हम उससे भी और लाउड स्पीकर वाला या व्यक्ति को पर्सनल नज़दीक बिठा कर सूचना समझाए। तो इस तरह से जो जो कठिनाइयाँ वाली है, अपनी आपकी सूचना सामने तक पहुँच रहे, उसमें असफलता मिलने की जो भी कठिनाइयाँ है उसको दूर तुरंत कर सकते हैं और ऐसी परिस्थिति आएगी नहीं। श्रोता यदि निरक्षर हो तो भी सूचना का प्रत्या प्रत्यापन इस पद्धति में संभव है। अगर अगर देखो, सामने वाला अनपढ़ है तो भी उसको तो कुछ लिखना है नहीं, सिर्फ़ सुनना है। अब बोलने वाला व्यक्ति हिंदी बोल रहा है, अब उसको समझ में नहीं आया तो वो तुरंत बोलेगा कि देखो भाई, मुझे हिंदी समझ में नहीं आ रहा है, मैं गुजराती हूँ। तो उस व्यक्ति को बोलने वाला व्यक्ति गुजराती से समझाएगा। अगर उसको गुजराती बोलना नहीं आता है तो सुनने वाला सुनेगा ही नहीं, चला जाएगा, तो कोई प्रश्न ही नहीं हुआ। उसको सूचना समझ में आई नहीं आई, वो पढ़ रहा है नहीं है, कठिनाई नहीं, उसके लिए कोई और सुविधा करेंगे। लेकिन अनपढ़ निरीक्षर व्यक्ति के लिए भी ये उपयोगी, क्योंकि वो उसको कुछ लिखना नहीं, सिर्फ़ सुनना है। इस पद्धति में समय की भी बहुत बचत होती है, ठीक है। अब इसकी मर्यादा भी बहुत ज़्यादा है, तो मर्यादा हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।